नमस्कार किसान भाइयों, मैं Dr. Adesh Kumar कृषि विज्ञान केंद्र झांसी में कार्यरत हूँ। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे चने में लगने वाले फली भेदक कीट के बारे में। किसान भाइयों, इस कीट की चार अवस्था होती है। पहली अवस्था अंडा होती है, दूसरी अवस्था जो होती है वो इल्ली होती है, जिसे हम सुंडी भी बोलते हैं, जो इसकी मुख्य हानिकारक अवस्था होती है। तीसरी अवस्था इस कीट की प्यूपा होती है और जो लास्ट अवस्था होती है उसे प्रौढ़ कीट बोलते हैं, और जिसे पंखी भी बोलते हैं, और जो हमारे pheromone trap के अंदर में आके ट्रैप होती है, फंसती है। किसान भाइयों, मैं बताना चाहूँगा, pheromone trap एक तरह का फनल टाइप का एक स्ट्रक्चर होता है, जिसके अंदर हम मादा की खुशबू डालते हैं, जिसको हम ल्यूर बोलते हैं। जिससे क्या होता है कि जितने भी नर कीट हैं, प्रो, नर प्रौढ़ कीट हैं, सारे के सारे इस फनल के अंदर आकर फंस जाते हैं, इस ट्रैप के अंदर आकर ट्रैप हो जाते हैं। और बाहर जो मादा हमारी घूम रही है उसके साथ मैटिंग नहीं कर पाते हैं, और जब मैटिंग नहीं करेंगे तो मादा हमारी अंडे भी नहीं दे पाएगी और ना ही उसकी आगे इल्ली सुंडी और अगली अवस्था बन पाएगी। जिससे क्या होगा, एक हमारा सफल प्रबंधन हमारे खेत में हो जाएगा, जिससे हमें कीटनाशक की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। अब हम बात करते हैं किसान भाइयों कि हम pheromone trap को कब लगाएँ। किसान भाइयों, यदि हम बात करें बुंदेलखंड रीजन की, तो हमारे यहाँ पे क्या है, जैसे ही सर्दी कम होने लगती है और फूल आने लगता है चने में, तो हमें इसका इंस्टॉल कर देना चाहिए, अपने खेत में लगा देना चाहिए। जैसे ही फलियाँ बननी स्टार्ट होती है तब ऐसे ही हमारी इल्ली, हमारी सुंडी खेत में दिखाई देने लगती है। तो इल्ली आने से पहले हमें अपने ट्रैप लगाने हैं। लगभग पंद्रह फरवरी तक आप अपने खेत में ट्रैप लगा दें और चने से, चने की फसल से दो फीट ऊंचाई पे हमने ट्रैप लगाना है। और यदि हम मास ट्रैपिंग कर रहे हैं तो मास ट्रैपिंग के लिए हम ज़्यादा संख्या में अपने ट्रैप, pheromone trap अपने खेत में लगाते हैं, लगभग दस से बारह प्रति एकड़। यदि हमने केवल मॉनिटर करना है कि जस्ट देखना है कि हमारे क्षेत्र में सकते हो फली भेदक कीट का। अब हम बात करते हैं कि यह जो pheromone trap का ल्यूर है, इसकी जो वैधता है, समय कितने समय में ये ख़राब हो जाता है या इसका असर कम हो जाता है। तो लगभग तीस से पैंतीस दिन के अंदर यह ल्यूर आपको चेंज करना पड़ेगा।